नमसकार दोस्तूँ सेहत और डियोंसेली में आप सभिका स्वादात है कई بार कुछ कारणों से महिलाओ को गर्वधारं में कई परिसानियों का सामना करना पड़ता है कई बार कुछ आधितों और परिस्तितिके चलते महिलाएं चाहा कर भी गर्वधारं नहीं कर पाती अगर महिला गर्बधारन की कोशिस कर रही है और फिर भी गर्बधारन नहीं हो रहा है तो कुछ आदतों में बदलाव करके या कुछ तरीकों के जरिये गर्बधारन किया जा सकता है तो आई ये जानते हैं उन तरीकों के बारे में जिनको अपना कर जल्दी प्रेगनेंट हु परफी रहती है कि इस उम्र में फटिलाइजेशन ज्यादा होता है 25 साल की महिला की तुलना में 35 साल की महिला को प्रेगनेंट होने की 50 प्रतिसत कम चांस होते हैं इसलिए यहां देखिए कि आपकी उम्र क्या है अगर उम्र ज्यादा हो रही है तो डॉक्टर से परामर्स ले आवविलेशनी पर नजर्फे पीरियेट से दो हफ्टे पहले का समय महिला के आववियुलेशन एका समय होता है इस गर्वधारण करने का प्रयास करें डॉक्टर कहते है कि अविलेशन पिरियेड में गर्वधारन के चांस 60-70% होते हैं। इस दरवन किये गए प्रयास के रिजल्ट में कंसीव करने की सम्हावना काफी बढ़ जाती है। महावारी का चक्र नियमित करें। जल्दी गर्ववती होने के लिए जरूरी है कि आपके पिरियेड का साइकल दुरुस्त हो। वो तैसुदा तारिक से पहले या कुछ दिन बाद ना हो रहे हो। अगर पिरियेड रेगुलर नहीं है तो तुरन डॉक्टर को दिखाए और इलाज करवाए। जल्दी प्रेगनेंट होने के लिए पिरियेड का नेमित होना सबसे जरूरी है। जल्दी प्रेगनेंट होने के लिए होने वाली माह में फर्टिलीटी होना बहुत जरूरी होता है। माहवारी समय पर होती हो और फर्टिलाजेशन भी समय पर होता हो। इसके लिए जरूरी है कि आप डॉक्टर से फर्टिलिटी की जाच कराएं, अगर मात्र कम आती हो तो पहले treatment कराएं, पहली pregnancy को award न करें, भूल कर भी अपनी पहली pregnancy को खत्मना करें, यहां गलतिया अक्सर नविवाहित कर बैठते हैं, और फिर उन्हें गर्भधारन के लिए क काफी प्रयास करने पड़ते हैं, दरसल पहली pregnancy ही आपके fertilization को सम्रिद्ध करती है, पहली pregnancy को ही अगर abortion की जरिये खत्म करवा दिया गया हो तो समस्या काफी बढ़ जाते हैं, वजन पर कंट्रोल करें, बढ़े हुए वजन के जवरान संसीव करने में काफी प्रिसानी होती ह मोटापे के चलते लाखो महिलाएं मा बनने का सुप नहीं भव पाती, क्यूंकि ओवरवेट के चलते उनके फैलवपियन ट्यूब और और औरी के बंद होने की असांका बढ़ जाती है, मोटापे के चलते कई महिलाओं की बच्चे दानी में सिष्ट तक हो जाते हैं, इसलि गर्वधारन होने के चांस खत्म होते हैं, क्यूंकि फर्टिलाजेशन प्रॉपर डाइट से जुड़ा हुआ मामला है, महिला खुश रह और अच्छा खाना खाये तो प्रेगनेंसी के चांस 30% तक बढ़ जाते हैं, ना से को कहें ना, नए जमाने में लड़किया भी सिगर और सराप पीती है, लेकिन यहां आदक गर्वधारन में दिक्कर पैदा करती है, दरसल सिगरेट और सराप का सेवन प्रजनन छंपता को घटाता है, और इसका सीधा असर आविलेशन पर पढ़ता है, लगातार सिगरेट और सराप का सेवन करने से हाटिलीटी पर बहुत अविलेशन की प्रक्रिया पर गरा असर पढ़ता है, और इससे लंबे समय तक कंसीव नहीं हो पाता है, आप जब भी माँ बनना चाहे तो सबसे पहले गर्व निरोधों को ना कहें, और हपते में दो सी तीन बार प्रणाय संबंद बनाएं, लुब्रिकेंड को कहें ना, अ हिलाओं के सरीर में पर्याप्त लिक्वीड बनता है, जो स्पर्म को औरी तक ले जाने में सायक है, और इससे गर्व धारन की सम्मावना भी प्रबल होती है, इसलिए लुब्रिकेंड के स्नेमाल ना कर नहीं, लंपती के लिए अच्छा होगा, तनाव से रहे दूर, आल्च गर्वधारन की सम्मावना को प्रबल करते हैं, और महिला जल्द गर्वती होती है, लेकिन इन उपायों में भी कुछ वक्त लगता है, अगर इन उपायों में से भी गर्वधारन नहीं हो पा रहा है, तो दमपत्ती को डॉक्टरी जाच करवानी चाहिए, ताकि अगर स्वस